नमस्कार मैं पंकच पंजिक गुर्गाओं समाचार के रेडियो कारक्रम गुर्गाओं दिन भर में आप सबी का स्वागत करता हूँ आज तारीख है 20 वई और दिन है गुरुवार पेस है आज की खास खबरे गुर्ग्राम में दो दिन से होड़े बारिश पर आज गुर्ग्राम लगा जिसके चलते गुर्ग्राम वाश्यों को गर्मी से रहात मिली महीं दूसरी और ताउ देविलाल इस्टेडिम में बने कौविड हस्पिटल के असपास पानी का नजरा देखने को मिला दूसरी खबर आज गुर्ग्राम वाश्यों के लिए करोणा मरीजों की संख्या को लेकर है गुर्ग्राम में आज करोणा के 5,550 मरीज ठीक हुए जबकि 101 क्यान में नए केस आए गुर्ग्राम में अभी तक 13,624 एक्टिव केस हैं आज गुर्ग्राम के विधायक सुदिर सिंग्ला ने मुख्यमंत्री वैसिक्सा मंत्री से आगरे किया है कि गुर्ग्राम के निजी स्कूलों में मासिक शिक्सा सुल्क के अलावा अन्य कोई भी सुल्क अभीवाकों से ना लिया जाए सोना के मारतिकुन छेतर में आज गोगिलिन विगा समीते के दोवारा वरक्षा रोपन का कारियावं किया गया कल दिनाख 21 माई को सोना के राजपुत चोपाल ठाकुर राड़ा में कोरोना एंटिजन ट्रेपी टेस्ट कैम्प का आयर्जन किया जाएगा जिसका समय सुभए 9 बजे से 11 वज तक का टैक किया गया है खबरे अबराज जगत से आज CIA सेक्टर 10 में लोगडाउन के दोरान सराप बेचने वाले एक आरोपी को गरफतार किया गया वहीं CIA सेक्टर 40 में एक आरोपी को 10 किलो गांजा के साथ पकड़ा गया अब खबरे विस्तार से ग्रुग्राम में दो दिन से हो रही बारिस पर आज लगाम लगी जिसके चलते सहर में आज दो अलग अलग नजारे देखने को मिले जहां एक और सहर के कैई स्थानों पर बिजली गुल रही वहीं दूसरी और ग्रुग्राम के ताउ देवीलाल स्टेडियम में बने कौविड होस्पिटल के आसपास के इलाकों में पानी भर गया अस्पताल का नजारा पूरे दिन सोसल मीडिया पर चाय रहा इसके बाद नगर निगम की टीम स्टेडियम पहुंची जहां पर मोटर की मदद से बरसात के पानी को बाहर निकाला गया हम आपको बता दे यह अस्पताल वही अस्पताल है जिसका हाल ही में हरियाने के मुखमंतरी मनोहलार खटार ने उदगाटन किया था जिसके चलते गुरुग्राम में आज 5550 मरीज ठीक हुए वही दूसरी और 1191 में नए मामले सामने आए साथी आठ लोगों के मोती खबर भी आई हम आपको बता दे गुरुग्राम में अभी बी एक्टिव केसों की संक्या 13624 है वही उनमें से गुरुग्राम में अभी तक 11338 वो मरीज हैं जो घरों में आईसोलेशन हो रखे हैं गुरुग्राम में आज बड़ी खबर सिक्सा जगत से जड़ुई है जहाँ पर आज गुरुग्राम के विदायक सुदीर सिंगला ने हर्याना के मुखे मंतरी मनोहरलार खटर वे हर्याना के सिक्सा मंतरी से आग्रे किया है कि करोणा महमारी के समय में निजी स्कोले द्वा पर ज्यादा बोज नहीं बने इसलिए सुल्क के नियाव में बदलाव किया जाए। गुरूग्राम में आज CIE सेक्टर 10 ने एक आरोपी को गरफतार किया है, जिसके पास से पुलिस को 6 पेटी सराब की ब्रामध हुई है। वहीं दूसरी और गुरूग्राम के सेक्टर 40 CIE ने एक आरोपी को 10 किलो 200 गराम गांजा के साथ गरफतार किया है। आरोपी की पैचान उत्तर पर देश के गोंडा निवासी संतोस कुबार के रूप में हुई है। जब आरोपी से पुलिस ने पुछताज की तो आरोपी ने पताया कि वह इस गांजे को गुरूग्राम में बेजने आया था और उसने इस गांजे को 6500 रुपे प्रती किलों के हिसाब से खिरिता था। गुरूग्राम सुमाचार के रेडियो कारकर्म में आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार सुबरात सब्सक्री सब्सक्राइब